नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Pawan sir और अपने इस YouTube channel mathematics easy way पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आप जानते हैं कल से आपको टेंथ स्टैंडर्ड का बोर्ड एग्जाम स्टार्ट होने जा रहा है, उनका कल पहला पेपर है। और इस पहले पेपर को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका जो बोर्ड का Answer Sheet है, उस Answer Sheet का फ्रंट पेज जो है आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक भरना पड़ता है, क्योंकि उसमें मिस्टेक होने के बाद आपको दूसरे Answer Sheet पे लिखना पड़ सकता है। इसलिए आपका मिस्टेक ना हो, इसके लिए मैं आपको इस वीडियो को बना रहा हूँ। इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना चाहिए और आपको यहाँ से सीखना चाहिए कि किस प्रकार से आपको इस पेपर को क्या करना है, फिलअप करना है, जिससे आपको डर ना लगे कल कि आपको कल क्या करना है, क्या-क्या परिस्थितियों से गुजरना है। तो इसलिए आज ही आपको सब कुछ सीख के जाना है, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो देखिए, आपको बच्चों इस तरह से आपको एक Answer Sheet दिया जाएगा और Answer Sheet का टाइमिंग है बच्चों दस बजे। दस बजे आपको Answer Sheet दे दिया जाएगा और Answer Sheet मिलते ही आपको क्या करना है, आपका फ्रंट पेज आपको फिलअप करना स्टार्ट करना है। या आपको अगर पहले लाइन खींचना है तो आप पहले लाइन खींच सकते हैं, बाद में फ्रंट पेज भरना स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपको इसके बीच में दस से दस बीस के बीच में आपको ये सारे काम पूरे करने पड़ते हैं। तो दस बीस तक आपको पूरे काम पूरा करने के बाद आपको क्या होता है, क्वेश्चन पेपर मिलता है दस बीस पे, और क्वेश्चन पेपर को आपको रीड करना रहता है सिर्फ दस मिनट तक, और साढ़े दस बजे से आपको पेपर लिखना स्टार्ट करना पड़ता है। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कैसे आपको इसको फिलअप करना है। देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर दिया गया है इन फिगर, सीट नंबर आपको लिखना है। फिगर में आपको इस तरह से यहाँ सीट नंबर लिखा रहेगा बच्चों, इसे आपको देख करके एक एक अंक को क्या करना है, एक एक बॉक्स में भरना है। तो सबसे पहले बॉक्स में आपको बच्चों भरना है ए zero six eight three nine three, जिस तरह से इसका सीट नंबर है इस तरह से आपको भर लेना है। इसी चीज़ को इसके बाद में यहाँ पे आपको बोला है अंकों में लिख लिए हैं तो आप शब्दों में लिखिए, वर्ड्स में लिखिए, तो वर्ड्स में आपको यहाँ दिया रहेगा। इसी चीज़ को आपको यहाँ देख करके लिखना है। याद रखना है कि आपको इस बॉक्स के बाहर नहीं जाना चाहिए। तो ध्यान से आपको स्पेस को ध्यान रखते हुए आपको थोड़ा छोटा बड़ा लिख सकते हैं, लेकिन सभी कैपिटल हो ऐसा भी ज़रूरी नहीं है, आपको स्पेलिंग सही होनी चाहिए। तो सबसे पहले sixty eight thousand three hundred and ninety three, ये आपका सीट नंबर है। इस तरह से आपको क्या करना है, वर्ड्स में लिख लेना है। ओके बच्चों, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ लिखा है सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट। यहाँ आपको क्या करना है, अपना सिग्नेचर करना है, जिस तरह से आपने हॉल टिकट में यहाँ पे सिग्नेचर किया हुआ है। तो यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर पता है, आप उसे देख करके अच्छे से यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सिग्नेचर कर सकते हैं। याद रखना यहाँ पे इन्विजिलेटर का सिग्नेचर यानी पर्यवेक्षक का सिग्नेचर की जगह आप नहीं साइन करेंगे, वहाँ पर आपका जो क्लास ग्रुप में सिग्नेचर सुपरवाइजर से टीचर रहेंगे वो आपको यहाँ पे सिग्नेचर करेंगे। और याद रखना ये आपको ध्यान से आप सिग्नेचर ले लेना है, बिना सिग्नेचर के आपका Answer sheet रॉन्ग माना जाएगा। इसलिए आपको सिग्नेचर जब आपका पूरा हो जाएगा तो आपको वो, वो सर टीचर्स खुद साइन कर देंगे। अगर बाई चांस आपको भूल गए, जैसे सप्लीमेंट पे कभी कभी साइन करना भूल जाते हैं, तो आपको याद से सप्लीमेंट पे भी साइन ले लेना है। तो यहाँ पर आपका जो भी सुपरवाइज़र रहेगा उसका सिग्नेचर ले लेना है। इसके बाद आपको यहाँ सेंटर नंबर लिखना है, चार अंकों का सेंटर नंबर यहाँ लिखा रहेगा, सेंटर नेम और सेंटर नंबर आपको यहाँ पे क्या करना है उसे फिलअप कर लेना है एक बॉक्स में एक एक भरते हुए। ओके, इसके बाद यहाँ आपका सब्जेक्ट, जैसे कल आपका सब्जेक्ट हिंदी है या मराठी है, जो भी सब्जेक्ट आपका रहेगा लैंग्वेज यहाँ पे आप डाल दीजिएगा। पेपर में आपको बताया गया है लैंग्वेज के कोई भी पेपर नहीं होते हैं, सिर्फ आपको पेपर को उसका होता है maths and science and maths science और साइंस सोशल साइंस का। तो आपको इसमें जब लैंग्वेज का पेपर रहेगा पेपर में डैश करना है। मैथ्स के दिन मैथमेटिक्स लिख करके पेपर वन, मैथमेटिक्स पेपर टू जो भी पेपर रहेगा, साइंस ऐसे टेक्नोलॉजी का भी ऐसे, सोशल साइंस का भी पेपर उसमें डाला जाएगा। तो आज के में पेपर नहीं होता है इसलिए पेपर की जगह डैश। डेट आज का जैसे कल आपको पंद्रह मार्च है तो पंद्रह मार्च यानी पंद्रह जीरो तीन दो हज़ार बाईस इस तरह से लिख लेना है। लैंग्वेज ऑफ आंसर हमेशा याद रखना है, हिंदी मीडियम के बच्चों को कोई भी पेपर रहने दो, चाहे इंग्लिश रहने दो चाहे मराठी रहने दो, हिंदी ही लिखना है। और अगर मराठी मीडियम का स्टूडेंट है तो हर बार मराठी लिखेगा, इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट है तो यहाँ पे लैंग्वेज ऑफ आंसर में इंग्लिश ही लिखेगा। यानी आप जिस मीडियम से बिलोंग करते हैं उस मीडियम को यहाँ आपको मेंशन करना है। भले आप इंग्लिश में पेपर लिख रहे हैं तो भी आपको, अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो हिंदी ही डालेंगे। इसके बाद आपको बच्चों ये रह जाता है, ये आपको लास्ट में भरा जाता है जब आपका पेपर कंप्लीट हो जाता है। आप सप्लीमेंट को टाई कर लेते हैं। अगर आपने सप्लीमेंट लिखा है तो यहाँ पे जितने भी सप्लीमेंट लिए हैं आपने उसको टाई कर, ये मेन Answer sheet है, इसको नहीं काउंट किया जाता है। इसके अलावा आपने अगर ये सप्लीमेंट लिया है तो यहाँ एक लिखना है, दो लिया है तो दो लिखना है, तीन लिया है तो तीन, या अगर आपने नहीं लिया है तो यहाँ जीरो करके आपको यहाँ पे वन डाल देना है। तो जैसे मान लीजिए आपने सप्लीमेंट नहीं लिया तो यहाँ जीरो लिखेंगे और यहाँ जीरो प्लस वन वन कर देंगे। ये लास्ट में आपको करना है जब आपका पेपर ख़त्म हो गया है और आपको पेपर जमा करने से पहले सप्लीमेंट टाई करके बांध के देना है। तो इस तरह से आप भरने के बाद अब आपको बच्चों यहाँ पे देखिए दो चीज़ें और मेन है। ये आपका है होलोक्राफ्ट, इस तरह से ब्लैक कलर का होलोक्राफ्ट रहता है। आपको इसको क्या करना है, ध्यान से चिपकाना रहता है। लेकिन उससे पहले आपको ऐसा आपको एक क्या मिलेगा, बारकोड स्टिकर। ये बारकोड स्टिकर में देखिए यहाँ पे कुछ नहीं लिखा है, लेकिन आपके पास जो आएगा उसमें आपको यहाँ सीट नंबर लिखा रहेगा, आपका स्टिकर नंबर रहेगा, वो स्टिकर नंबर ध्यान से देख लेना, सब्जेक्ट भी लिखा रहेगा, सेंटर नंबर भी सेम रहेगा। आपको अपना मिला लेना है कि वही सीट नंबर का ये है कि नहीं है।
और यहाँ पे सिर्फ ऐसा बार बार लाइन रहेगा, यहाँ कैंसिल नहीं लिखा रहेगा। ओके, मेरे पास अभी उस वो कॉपी नहीं है इसलिए मैंने आपको ये दिखा रहा हूँ। तो इसको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ से आपको या तो टीचर्स आपको निकाल के दे देंगे या आप खुद अपना निकाल करके वहाँ से आपको टीचर्स प्रोवाइड करेंगे। तो आपको यहाँ से क्या करना है, निकालना है। निकालते समय याद रखना सीट नंबर वाला जो नंबर है वो आपका यहाँ आना चाहिए अंदर, और बार साइन जो है वो आपको बाहर आनी चाहिए। तो इस तरह से तीर का एरो का साइन देखते हुए आपको क्या करना है, उसको चिपका देना है। ये चिपकाने के बाद ही होलोक्राफ्ट काला वाला पेपर लगाना है, इससे पहले नहीं लगाना है। ओके, ये जब चिपक गया, अब इसके बाद आपको क्या करना है, ये आपका होलोक्राफ्ट है, इस होलोक्राफ्ट का ब्लैक वाले को पेपर को लेना है और इसे देखिए इस तरह से खड़े में आपको यहाँ पे क्या करना है, स्टिक करना है। एरो साइन वहाँ पे भी दिखेगा आपको, एरो साइन को ध्यान में रखते हुए आपको इस तरह से क्या कर देना, स्टिक कर देना, यानी कि आपका फर्स्ट पेज हो गया। इसके अलावा आपको क्या करना रहता है, दो जगह सिग्नेचर करना रहता है। आपको अटेंडेंस शीट आती है, एक ऑरेंज कलर की अटेंडेंस शीट होती है और एक होती है वाइट कलर की। वाइट कलर पे सिर्फ सिग्नेचर करना होता है और जो ऑरेंज पेपर होता है उस पर आपका बा, बारकोड शीट, बारकोड नंबर भी लिखा रहता है। वो बारकोड नंबर को आपको मैच करके ही क्या करना है, उसके सामने सिग्नेचर करना रहेगा, यानी दो जगह आपको सिग्नेचर करना रहेगा अटेंडेंस के लिए। ओके, अब इसके अलावा आपको देखिए सप्लीमेंट भी आपको इसी प्रकार से रहता है। सप्लीमेंट पे जब आप सप्लीमेंट लेते हैं तो आपको क्या करना रहेगा, इस तरह से आपका पेपर यहाँ रहेगा। यहाँ पे जैसे आपका सेंटर नंबर जो भी है आपको यहाँ पर सेंटर नंबर डाल देना है, सीट नंबर इन अंकों में लिख लेना है, इसके बाद सीट नंबर इन वर्ड्स में लिख लेना, आपका अपना सिग्नेचर कर लेना है। यहाँ पे आपके सुपरवाइजर का सिग्नेचर लेना है। ये पेरेंट सिग्नेचर यहाँ नहीं होता, ये कॉलम नहीं होता है। ओके, यहाँ पे आपको बारकोड लगाना रहता है, तो यहाँ पे आपको सॉरी बारकोड होलोक्रॉफ्ट लगाना रहता है। तो होलोक्रॉफ्ट यहाँ पे आप ऐसा लगाएंगे, वहाँ पे आपने खड़े में लगाया था मेन Answer Sheet में, यहाँ पे क्या करना है आपको ऐसा लेटा के लगाना है। ओके, ये चीज़ खुला रहेगा, यहाँ नेम वोम वाला कॉलम नहीं रहता क्योंकि ये डमी कॉपी है, इसलिए आपको मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। यहाँ पे सब्जेक्ट पेपर ये सब आपको हर पेज जब सप्लीमेंट लेंगे आपको भरना पड़ेगा। तो इस तरह से आपको क्या करना है, मेन Answer Sheet और सप्लीमेंट शीट को क्या करना है, भरना है। ओके, I hope आपको इसमें कोई डाउट नहीं रह गया। इसके बाद आपको ध्यान दिया अंदर के प्रोसेस के लिए आपको इस तरह से लाइनें खींच लेना है। जैसे ये मैथ्स का पेपर मैंने सॉल्व किया है, आपको इसको वीडियो भी मैंने आपको पहले बना के भेजा था। और इस तरह से आपको लाइनिंग खींच करके रखना है। और ध्यान रखिए question number, main question number यहाँ लिखा जाता है, उसका अगर सब क्वेश्चन है तो यहाँ डाला जाएगा और सब क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर है तो यहाँ पे डाला जाएगा। इस तरह से आपको लिखना रहता है। और यहाँ पे थोड़ा सा आप स्पेस लाइन खींच दीजिएगा क्योंकि पेपर को फोल्ड करते करते यहाँ पे आपको लिखने की संभावना नहीं रह जाती है, तो इसलिए आपको यहाँ से थोड़ा सा स्पेस पे लाइन खींच लेना है। ओके, तो इस तरह से आप पेपर को क्या कर सकते हैं, अच्छे से लिख लीजिए। और कल आपका पहला पेपर है, इसके लिए आप सभी को बधाइयाँ, आपको बेस्ट ऑफ लक। आप अपना पेपर अच्छे से लिखें और अच्छे से अपना पेपर सॉल्व करें, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय महाराष्ट्र।